स्क्राइब कीजिए पासी चैनल को साथी प्रेस कीजिए इस बैल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए पीरियेट्स के खुल के ना आने के कौन-कौन से कारण होते हैं मतलब अगर आपके पीरियेट्स आ रहे हैं और आपको समाने से कम ब्लीडिंग हो रही है खुल कर नहीं आ रहे हैं तो उसके कौन-कौन से कारण होते हैं साथ ही उस समय आप कौन-कौन सी मेडिसिन को यूज कर सकते हो यही इस वीडियो में अच्छे से डिसकस करेंगे तो वेलकम बैक गाइस तू पासी चैम चैलन और बिना किसी दिले के आज की ये वीडियो फटा-फट शुरू करते हैं तो गाइस देखिए अगर आप हमारे चैलन पर पहली बार हैं तो प्लीस चैलन को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को भी प्रेस कर दें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करना चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं सबसे पहले कि प्रेस के खुलके ना आने का दूसरा है अगर आपको पैलविक रीजन में आपको किसी परकार की सिस्ट है और या फिर आपको पी सी ओडी की प्रोब्लम है या फिर आपके एब्डॉमन रीजन में किसी परकार का कोई ट्यूमर है या फिर आपके बच्चे दानी में गिया है आपका environment change हुआ है तब भी आपको periods खुलकर नहीं आ सकते फॉर्थ अगर आपको मेनाकी है अभी अभी period शुरू हुए हैं मतलब वो गल्स जिनकी उमर 12-14 साल के बीच में हैं और जिने मेनाकी हुआ है जिने periods अभी शुरू हुए हैं तो भी उनको अपने periods खुलकर न नहीं आती हैं साथ ही जो females menopause की condition में होती है मतलब की जिन females की age 45 साल के around होती है उनके periods आने बंद हो जाती है और यह जो process है यह इसी चीज़ से शुरू होती है कि उनके जो periods हैं उनमें उनको bleeding नहीं होती उनके periods खुलकर नहीं आती हैं अगला है कि अगर आप एक अच्छी diet को नहीं ले रहे हो mal nutrition diet है आपकी proper एक अच्छी nutritional diet अगर आप नहीं ले रहे हो तो भी आपके जो periods हैं वो खुलकर नहीं आती हैं अगला है अगर आपकी delivery हुई है या फिर abortion हुआ है तब भी आपको आपके periods खुलकर नहीं आती है अगला है अगर आपका जो body weight है वो समाने से बहुत कम है या फिर आपका जो body weight है वो suddenly gain हुआ है बड़ा है तो भी आपको periods खुलकर नहीं आती है अगर आपने recently कोई medicine यूज की है या फिर आप लंबे समय से बिमार चले हो तो भी आपको periods खुलकर नहीं आती है अगर आपको हस से जदा exercise करते हो workout करते हो तो भी आपके periods खुलकर नहीं आते हैं और अगला है guys कि अगर आपके hormones fluctuate होते हैं खास तोर पर आपका जो thyroid जो gland है वो properly function नहीं करता है तो भी आपको periods खुलकर नहीं आते हैं तो ये guys कुछ कारण थे अब चलते हैं medicine की तरफ की कौन सी medicine को use करकर आप अपने periods को खुलकर ला सकते हो तो guys दे आता है अगर आपको बिल्कुल भी knowledge नहीं है कि आपको periods किस condition के कारण नहीं आ रहे हैं तो आपको अपने doctor से consult करना है या फिर अगर आपको लग रहा है कि आपके abdomen cavity में pelvic reason में दर्द होता है या फिर आपको back pain हो रहा है नोजिया vomiting हो रहा है तो आपको एक बार अपने पेट भी level है वो अगर कम रहता है तो आपको जो iron supplement है खून को बढ़ाने की medicine आपने लेनी है घर पर आप हरे पत्तेदार सबजियों को ले सकते हो ताजे जूस को ले सकते हो चुकुंदर हो गया अनार हो गया ऐसी चीजों को आप लेकर अपना HB को बढ़ा सकते हो साथ ही मैं है अगर आप vegetarian हो तो आप Arbiton syrup को यूज कर सकते हो अगर आप syrup को यूज नहीं करना चाते तो आप ही मप के capsule आते हैं आप उनको यूज करें उससे भी आपको काफी अच्छा benefit देखने को मिलेगा ओके अगला है कि कई बारी anxiety stress के कारण आपके periods खुल कर नहीं आते हैं तो गाइस देखिए आपने उस कारण को खतम करना है आपने ज़्यादा stress नहीं लेनी anxiety नहीं लेनी अगला की कई बारी क्या होता है कि जो diet है वो malnutrition होती है उसमें जो proper चीजें मिलनी चाहिए वो नहीं होती हैं तो ऐसे में आपने supplements लेनी हैं आप कोई supplement ले सकते हो A to Z capsule आते हैं या फिर जिंकोविट tablets आती हैं ठीक है तो ऐसे supplements आप लेकर इस problem से निजात ले सकते हो अगर आप हद से ज़्यादा exercise कर रहे हो तो देखिए आपको exercise कम करनी है अगर आपका weight ज़्यादा हुआ है तो आपने weight कम करना है अगर आपका weight loss हुआ है तो आपने अच्छी diet को लेनी है ताकि आपका जो weight है वह properly नोर्मल रेंज में आ सके अगर आपको यह problem हार्मोनल है हार्मोन के कारण है तो गाइस देखिए उसके लिए आपको proper history की जरूरत होती है और उसके लिए आपको अप बढ़ना है कि periods खुलके ना आने के कौन से कारण है ऐसे ही बेफालतु में home remedies के उपर भी depend नहीं रहना है पहले आप properly diagnose हो जाओ अगर कारण पता लग जाता है तो आप periods को क्यों नहीं आ रहे हैं खुलकर आप उसको भी easily दूर कर लोगे ठीक है एक कारण यह भी होता है कि अ छोड़े confused हो जाते हो कि आपको periods खुलकर क्यों नहीं आ रहे तो इस problem का यह solution है कि आप एक बार pregnancy test कर लो by urine जिससे आप easily find out कर सकते हो कि आपने conceive तो नहीं किया है तो guys आज की वीडियो में बस इतना ही आशा करता हूं यह वीडियो के लिए काफी useful और benefit रखती होगी अगर व झाली, स्थेप्ट